इस हम आप लोग को प्लास टेन माnya को जिसमें से एक धेरम हमेसा पूछी जाती है उसके नाव तीन चार question दो जितनी important question इससे उसके बारे जो रोग जिख्र करेंगे आईए देखते हैं क्या पढ़ना इसमें, क्या important है और करना है आपने जैसा देखा यह आपका chapter 10 circle है इस circle में को दो point पढ़ना है पहली point tangent to a circle, दूसरी point properties of tangents जहां के जो tangent to a circle है, यहां से question ज़्यादा important नहीं कुछ बनता नहीं ज़्यादा दूसरी point से आपको पढ़ना है properties of tangents तो सबसे ज़्यादा important आपकी यह point हुई आथी second सबसे ज़्यादा most important point होगी जहां पढ़ना है आपको क्या properties of tangents के बारे पढ़ना है 3 या 4 marks का one question पूशा जाता है बार बार इस chapter से इसी की बारे कि हम लोग पढ़ेंगे लेकिन सबसे पहले मैं आपको कुछ points बता दूँ जैसे आप सुरी जानते होगी यह आपका circle है circle का यह आज center हो गया अगर circle के center से आप कोई line segment ड्रा करेंगे जो यह से circumference पर टच करेंगे इसको आप क्या बोलेंगे circle की radius बोलते है ठीक है उसके बाद यदि यह आपकी circle है इस circle से अगर यह इसका center रहा centers होकर कि कोई line ऐसे जा रही हो और इस circle के ऐसे circumference पर ऐसे 2 point पर टच कर रही हो तो यह जो आपका line segment हो जाएगा जो पढ़ना हो यह पढ़ना यह circle है अगर इस circle की कोई point है circle के circumference पर कोई point है यहां से कुछ ऐसे हमने एक line ड्रा कर दिया ज़िए और वो line इसके किसी point को touch करके जा रहा है इस circle के किसी point को touch करते में जा रहा है तो इस line को हम बोढ़ेंगे tangent क्या बोढ़ेंगे tangent और जिस point पर यह circle को touch करते में इस point को बोढ़ेंगे यह first point थी यह आपकी जो line है इस line को हम क्या बोढ़ेंगे tangent इस circle की point को touch करते में जाए जिस point पर इस circle को touch करेंगे इस point को हम बोढ़ेंगे point of contact बोढ़ते हैं कि यदि कोई circle आपके पास है यह समझीए circle है अगर इसको touch करके नहीं जा रही है ऐसे intersect करते में जा रही है तो इस line को आप बोढ़ेंगे stand यह इसकी stand होगी stand and tangent में है difference है यह circle की किसी एक point को ऐसे touch करते में जाएगा जब इस stand देखी circle को ऐसे intersect करते में जा रहा है तो इसका कुछ part circle के अंदर आ जा रहा है यह हो गया stand यह हो गया tangent तो ही बाद तो सबसे important जैसे यहां पर figure में आप देखिए यह circle नहीं इस circle की किसी point को यह line touch कर रही है touch करते में ऐसे cross कर रही है यह pass कर रही है तो इस line को हम tangent बोलेंगे लेकिन जिस point पर देखिए point A रहा जिस point पर यह क्या करें इसको touch करी हो गया point of contact हो जाएगा इसके बाद यहां पर देखिए यह आपकी circle है यह एक आपका कोई line है A B इसका नाम है अभी देखिए circle के अंदर point को cut करें यह हो जाएगा इसका के scan हो जाएगा लेकिन यहां पर देखिए circle यह इससे बाहर है ना कि यह tangent है ना ही scan है अभी हम बात करेंगे कि आपको पढ़ना tangent to a circle means किसी circle पर कितने ही tangent हो सकते हैं अगर suppose करीए आपका circle रहा इस circle के बाहर हमने कोई point ऐसे लिए यह circle का नाम दिया point A गार है अब हमने का इस circle पर इस external point से कुछैंर है tangent ड्रा कि आपको ही यह इस очер F i station shy has a single the flattenedlock ifane की जाक्रते हैं अगर आजाए सर्किल के बाहर कोई एक पॉइंट है इस पॉइंट से सर्किल पर किते हैं तो टू टैंजेंट ड्रा कर सकते हैं जब कि हमने का यह सर्किल है इस सर्किल पर करें कोई पॉइंट है इस पॉइंट से कितना टैंजेंट ड्रा करेंगी तो केवल वन टैंजेंट आपने देखा सर्कील के external कोई point है यहां से two tangent ड्रा कर सकते हैं सर्कील पर कोई point है तो केवल और केवल one tangent ड्रा किये जा सकते हैं और अगर इसी question को ऐसी का दिया गया कि यह circle है क्या है यह circle इस circle पर कितने tangent ड्रा होंगे तब यहां पर आपका answer हो जाता है इससर्कील कर सकते हैं यहां भी कर सकते हैं यहां भी पर किसी ग्ट किए सकते हैं। यहां से कोई टैंजिंट ड्राह हो सकता है। सर्कील पर कितने हैं टैंजेंट ड्रा करेंगे अंदर सर्कील कितने हैं टैंजेंट ड्रा करेंगे सर्कील के अंदर कोई पॉइंट यहां कितने हैं टैंजेंट ड्रा करेंगे यहां पर 0 टैंजेंट हो जाते हैं कोई टैंजेंट ड्रा नहीं हो सकता ठीक है यह बात ही बताया अगर कोई circle हो उस circle के external point से कितने tangent राते रहेगे दो tangent रा कर सकते हैं लेकिन यदि circle है उस पर खागे एक point है उस point से कितना one tangent है हमने केवल कहा कि circle है circle पर कितने tangent इंफाइनाइट tangent लेकिन हमने का circle के inside कोई point है तो कोई tangent रहा नहीं होगा ये important बाते थी, आईए आपको दिखाते हैं खेरा नम्मर बढ़न, तभी कभी ये question बहुत कम पूचता है, लेकिन important है, जो इसकी दूसरी खेरा में वो हमेशा maximum time repeat करते हैं,